हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं करौंदे की चटनी और सूजी और आलू का बहुत ही tasty nasta बनाने की रेसिपी। करौंदे ये हमारे घर पे फले हुए हैं और बरसात में ये फलता है। इस तरह से देख सकते हैं हमने तोड़ लिया है। ये खट्टा होता है। इसको धोने के बाद बीज से कट करेंगे और ये बीज जो है उसको हम निकाल लेते हैं सभी को इस तरह से। और इस तरह से हमने निकाल लिया है, देख सकते हैं बीज अलग कर लिया है। दो हरी मिर्च हमने लिया है, तीन से चार कलियां लहसुन का हम लेते हैं और इसको हम मिक्सी के जार में डालते हैं और इसमें हम हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करते हैं और एक टीस्पून इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। इससे खट्टा थोड़ा कम हो जाएगा। थोड़ा सा पानी डाल करके पीस लेते हैं और झटपट हमारी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है और बहुत टेस्टी लगता है। इसे पकौड़े के साथ, समोसे के साथ, जिस चीज़ के साथ आप खाना चाहें बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए अब स्नैक्स बनाना शुरू करते हैं सूजी और आलू का। तो ऑयल थोड़ा सा हमने डालकर गरम कर लिया। जीरा डालते हैं हाफ़ टी स्पून और एक चौथाई टीस्पून रेड चिली पाउडर। एक कप इसमें हम पानी डाल रहे हैं और थोड़ा गर्म करेंगे, ज़्यादा उबालना नहीं है। तो हाफ़ टी स्पून इसमें नमक डाल देते हैं और हाफ़ कप से थोड़ा सा कम हमने सूजी लिया है और ये थोड़ा गर्म पानी था और डाल देते हैं और फ्लेम को अभी हमने लो रखा हुआ है और इस तरह से चलाते रहेंगे रेगुलर। बहुत अच्छा थिक हो जाएगा और बहुत अच्छा पक जाएगा। ऐसे अगर ये फ्लेम को हाई रखेंगे तो बहुत जल्दी ये गाढ़ा हो जाएगा। तो इस तरह से थोड़ी देर के लिए आपको पकाना है तो फ्लेम को कम रखें। तो इस तरह से देख सकते हैं बहुत अच्छा ये थिक हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो इसको निकालने के बाद कढ़ाई हम धो लेते हैं, इसी में आगे हम बनाएंगे। तो इसको ढक लेते हैं, इसको ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है। ऑयल गरम करने के बाद ये एक हमने प्याज लिया और इसमें दो हरी मिर्च हम इसको फ्राई कर लेते हैं। हल्दी पाउडर एक चौथाई टीस्पून, एक चौथाई टीस्पून जीरा काली मिर्च का पाउडर डालने के बाद इसको हम फ्राई कर लेते हैं थोड़ी देर के लिए। और इसमें उबला हुआ चार हम ये ले लेते हैं। आलू बहुत अच्छा उबल चुका है। इसको इस तरह से डालने के बाद इस तरह से स्पैचुला से ही मिक्स करेंगे, तोड़ देंगे इस तरह से। ये टूट गया है अच्छी तरह से। इसमें नमक एक चौथाई टीस्पून डालते हैं और एक चौथाई टीस्पून से थोड़ा सा कम हमने इसमें गरम मसाला ऐड किया है, बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरह से हमने डाल दिया है, मिक्स कर लिया हमने। और लास्ट में कसूरी मेथी ऐड करते हैं। तो थोड़ा सा इसको हल्का सा गर्म कर लेंगे तो बहुत अच्छा इस तरह से मसल सकते हैं, क्योंकि बरसात का मौसम है तो ये थोड़ा सा ये इसमें मॉइस्चर आ जाता है तो ऐसे मसलता नहीं है। तो इस तरह से हमने निकाल लिया है, देख सकते हैं। और इधर सूजी को हमने ढक दिया था, ऐसे अगर नहीं ढकते तो फिर ठंडा हो जाता, काफ़ी गर्म है अभी। तो इस तरह से इसमें थोड़ा सा हम ऑयल डालते हैं, जैसे ये चिपकेगा नहीं ज़्यादा। तो ऐसे हाथ में हम ऑयल ले लेते हैं और अच्छी तरह से मसलेंगे इस तरह से।
और देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट है। अच्छी तरह से इसको डो की तरह मसल के रखना है। इस तरह से देख सकते हैं हमने मसल लिया है। और एक चकला लेते हैं, उसमें हम ऑयल डालते हैं, इस तरह से लगाते हैं। और इस तरह से लगाने के बाद सूजी को इस तरह से हम हाथ से फैलाएंगे। बहुत सॉफ्ट है, देख रहे हैं कितना अच्छा ये फैल चुका है। पतला ज़्यादा नहीं रखना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। इस तरह से हमने रोटी की तरह ऐसे हाथ से फैला लिया है। एक ग्लास लेते हैं, आप कटर भी ले सकते हैं। इस तरह से शेप में हम इसको काट लेते हैं। इस तरह से जितना इसमें आ सके उतना पीसेस इस तरह से हम काट ले रहे हैं। इसमें छः पीसेस आ गया है इस तरह से काटने से। तो ऐसे साइज़ आप देख सकते हैं। और ये जो एक्स्ट्रा है इसको निकाल लेंगे और फिर से इसी तरह से हाथ से दबा करके रोटी की तरह करेंगे और वैसे ही इसको भी हम बनाएंगे। तो इस तरह से देख रहे हैं बहुत अच्छा हमारा ये टिक्की जैसा बन चुका है। तो इसको हम साइड में कर लेते हैं और इधर हमारा स्टफिंग भी रेडी है। तो इसके ऊपर एक एक चम्मच हम डालते हैं और उंगली से चारों तरफ से ऐसे फैलाएंगे और दूसरा इसके ऊपर रखेंगे और ऐसे हाथ से हल्का सा प्रेस करेंगे, ऐसे बंद करेंगे। तो इस तरह से देख रहे हैं बिल्कुल टिक्की की तरह ये हमारा बन चुका है। और ऐसे ही सभी को हम बना लेते हैं। बहुत आसान तरीके से ये बन जाता है। देख रहे हैं बहुत झटपट हमने बना लिया है और बहुत टेस्टी लगता है। दो टेबल स्पून हमने मैदा लिया, एक चौथाई टीस्पून नमक, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा अजवाइन हमने इसमें डाला। मिक्स कर लेते हैं और पानी थोड़ा थोड़ा डालेंगे, ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो इस तरह से घोल तैयार करना है। देख सकते हैं बहुत अच्छा ये घोल तैयार हो चुका है हमारा। जो टिक्की हमने तैयार किया हुआ है इसमें डिप करेंगे और चारों तरफ से कोटिंग करना है। इस तरह से देख सकते हैं ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं दिख रहा और ज़्यादा पतला भी नहीं लग रहा है। ऑयल को हमने गरम कर लिया है और इस तरह से एक हम डाल देते हैं, दूसरा थोड़ी देर के बाद डालेंगे और जितना एक बैच में आ सके उतना आप डाल सकते हैं। और एक तरफ सिकने के बाद दूसरी तरफ पलटें। इस तरह से मीडियम टू लो फ्लेम पर आपको सेकना है। बहुत अच्छा क्रिस्पी लगता है गरम गरम अगर आप इसे सर्व करेंगे बहुत टेस्टी लगता है। समोसा कचौरी आप खाना भूल जाएंगे इस तरीके से अगर नाश्ता आप बनाएंगे तो। देख सकते हैं हमने बहुत अच्छा इसको सेक लिया है। ऐसे भी सभी को हम सेक लेते हैं, सभी को हम ऐसे बना लेते हैं। बहुत टेस्टी ये हमारा स्नैक्स बना है। आप भी मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल Tara Noor cooking को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। और ये गरम गरम में आपको हम तोड़ कर दिखा रहे हैं, इसके अंदर का ये स्टफिंग देख सकते हैं, बहुत टेस्टी बहुत अच्छा बना है। चटनी के साथ सर्व करें बहुत अच्छा लगता है, देख सकते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट कीजिए।